तो देखते हैं एक परफेक्ट स्क्वायर का Square Root कैसे फाइंड कर सकते हैं। तो मैं आपको बताऊं कि सबसे पहले मुझे 1 से 10 तक स्क्वायर पता होना चाहिए, ये बेसिक है। उसके बाद कुछ एग्जांपल्स लेते हैं, उसके फिर हम आपको बताते हैं कि कैसे उसका परफेक्ट स्क्वायर फाइंड कर सकते हैं। सबसे पहले आप देखिए कि जो आपकी स्टार्टिंग की डिजिट है क्या है मेरे पास 11। 11 से पहले कौन सा परफेक्ट स्क्वायर है, 3। 3 का परफेक्ट स्क्वायर 9, 9 11 से पहले, तो हम यहाँ पहले डिजिट लिखेंगे हम 3। उसके बाद मेरे पास क्या है 56, लास्ट में यूनिट डिजिट क्या है 6। 6 किस किस के लास्ट में आता है, 6 के और 4 के। तो मेरे पास दो पॉसिबल वैल्यूज है 6 और 4, दोनों में से कौन सी वैल्यू आ सकती है, 6 और 4, दोनों में से कौन सा वाला आने वाला है देखते हैं। मेरे पास मेरा इंटीजर क्या है 3, 3 से नेक्स्ट इंटीजर में मल्टीप्लाई करते हैं, 3 4 जो 12, 12 मेरा इस डिजिट से बड़ा है या छोटा है, मेरे डिजिट देखते हैं, मेरे पास 11 है, 11 12 से छोटा है, तो 11 से छोटा है तो छोटी डिजिट 34 आंसर। एक और Trick देखते हैं, मेरे पास एक और एग्जांपल, यहाँ क्या है 34, 34 से पहले परफेक्ट स्क्वायर क्या है, 34 से पहले परफेक्ट स्क्वायर है 5, 5 सेम लिखते हैं। अब मेरे पास लास्ट में क्या है 1, मेरे पास पॉसिबल वैल्यू 1 और 9 दोनों हो सकती है, 1 और 9। देखते हैं 1 आएगा या 9 आएगा। मेरी डिजिट क्या है 34, नेक्स्ट इंटीजर 5 से नेक्स्ट इंटीजर क्या होता है 6, 5 6 है 30। मेरी डिजिट बड़ी है छोटी है 34, 34 बड़ा है तो बड़ी डिजिट रखेंगे 9। ये Trick बहुत अच्छे से आपको पसंद आई होगी। Thanks, like.